भाजपा जजपा का गठबंधन टूटने के बाद Kaithal में जिला परिषद अध्यक्ष पद को लेकर राजनीतिक घमासान मचा हुआ है। इस बीच डीसी प्रशांत पवार ने भाजपा समर्थित जिला पार्षदों की मांग पर अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए 19 जुलाई यानी कि आज मतदान के लिए सदन की बैठक बुलाई थी, परंतु इससे पहले ही अविश्वास प्रस्ताव के लिए ये मामला पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में पहुंच गया। अब हाईकोर्ट ने इस केस में मतदान के लिए अनुमति तो दे दी है, लेकिन इसका परिणाम जारी करने के लिए आगामी फैसले तक रोक लगा दी है। अब हाईकोर्ट की अनुमति के बाद ही इसका परिणाम घोषित किया जा सकेगा। ये जानकारी जिला परिषद के अध्यक्ष दीपक मलिक ने प्रेस वार्ता करके दी है। अध्यक्ष ने बताया कि अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने और नोटिस जारी किए जाने में नियमों का ठीक से पालन नहीं किया गया है। इस पर हाईकोर्ट ने उन्हें राहत दी है और सरकार को नोटिस जारी किया है कि सफाई दें कि नियमों का पालन क्यों नहीं किया गया।
आज हमने हाईकोर्ट में एक याचिका दायर करी थी, जिसमें माननीय हाईकोर्ट द्वारा कल के चुनाव पर प्रतिक्रिया दी है कि चुनाव तो हो सकता है लेकिन उसका रिजल्ट घोषित नहीं होगा। उसका रीज़न यही रहा है कि जो सरकार और प्रशासन द्वारा अविश्वास लेके आया गया था वो जल्दबाजी में था और उसमें काफ़ी खामियां थी, जिस करके कोर्ट ने प्रतिक्रिया दिया।
तकनीकी खामियों की बात की जाए, कहाँ सर दिक्कत आई है, किस तरह से जो बताया गया कोर्ट को, क्या कुछ?
देखिए, बहुत सारी चीज़ों में कमियां थी जो हमारे वकीलों द्वारा कोर्ट के अंदर रखी गई है और जल्दी वो भी सामने आएगी, उसका भी हम खुलासा करेंगे।
तो आवेदनकर्ता कौन थे सर? हाई कोर्ट में गए हैं, अब आगे क्या कुछ डेट लगी है इनमें से?
देखिए, मेरे द्वारा ही हाई कोर्ट में इस पे रोक लगाने के लिए याचिका की गई थी और जिसमें मामला हमारे पक्ष में आया। 15 दिन का आगे का कोर्ट में जो डेट लगी है उसमें सरकार को नोटिस किया है कि भाई जो ये रीजन रहे हैं, जो खामियां रही है, उसका जवाब सरकार ने उनसे मांगा है।
तो कल को चुनाव होगा सर?
देखिए, वो प्रशासन और सरकार तय करेगी कल का चुनाव। मेरा तो यही गुजारिश रहेगी कि कल का चुनाव स्थगित करना चाहिए और आने वाले समय में जो भी कोर्ट का फैसला होगा उसके अनुसार आगे की कार्रवाई करनी चाहिए।
अगर कल को चुनाव होता है तो कितने के पार्षद हैं जो बहुमत में हैं आपके?
देखिए, वो कोशिश रहेगी कि हमारे साथी हमारे साथ होंगे लगभग, और जो भी होगा कल का तो कल ही देखने को मिलेगा।
मतलब कि जो प्रशासन द्वारा अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई गई उस पर कहीं ना कहीं आपको ऐतराज़ था।
जी देखिए, वो बिल्कुल नियमों के विरुद्ध थी, चाहे उसमें जो भी कमियां रही है प्रशासन के द्वारा वो हमारे वकीलों द्वारा हाई कोर्ट में रखी गई, जिसमें हमें उसमें रिलीव मिला है और हमें 15 दिन का टाइम भी मिला है और सरकार को नोटिस भी जारी हुआ।
हाई कोर्ट का कोई आदेश सर अभी तक आया?
वो जल्द थोड़ी देर तक उसकी कॉपी हमारे वो भी मिल जाएगी।
वहीं उन्होंने नाराजगी जताते हुए कहा कि ये नोटिस राजनीतिक साजिश के तहत जल्दबाजी में लाया गया है। सरकार और भाजपा Kaithal जिला परिषद पर कब्जा करना चाहती है, इसलिए कई नियमों का पालन नहीं किया गया है।
उन्होंने ये भी कहा कि असंतुष्ट सदस्यों से बातचीत के सभी दरवाजे खुले हैं। जिस भी साथी की कोई शिकायत है या विकास कार्यों से जुड़ी कोई डिमांड है, वो मिल सकता है। हम सबके काम करवाएंगे। इसके अलावा मतदान के बाद भी Kaithal जिला परिषद पहले की तरह ही चलती रहेगी। जिला परिषद को ठप करने की साजिश को हम कामयाब नहीं होने देंगे। Kaithal से जयपाल रसूलपुर, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।